हेलो फ्रेंड्स तो आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए बहुत ही लग्जरियस और बहुत प्रीमियम स्मार्ट वॉच लेके आ चुका हूँ, जिसके अंदर आपको भर भर के फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। मैं बात कर रहा हूँ Fireboltt Invincible smart watch की। और सबसे पहले अगर बात की जाए इसकी बॉक्स की, तो यहाँ पे आपको कुछ डिटेल्स देखने को मिल जाएगी, जैसे कि इसके अंदर आपको एट जी बी की मेमोरी देखने को मिल जाएगी, जिसके अंदर आप सॉन्ग्स वगैरह को स्टोर कर सकते हो। उसी के साथ आपको hundred plus built in watch faces देखने को मिल जाएंगे, जो कि बहुत अच्छा नंबर है। उसी के साथ यहाँ पे आपको स्पोर्ट्स मोड बहुत सारे देखने को मिल जाएंगे और डिस्प्ले तो मतलब इसका तबाही होने वाला है इसके प्राइस रेंज के हिसाब से। और उसके बाद यहाँ पे आपको कुछ और डिटेल्स देखने को मिल जाएगी और पीछे की साइड में भी कुछ डिटेल्स है। तो यहाँ पे इस बॉक्स के अंदर आपको ये वाला बॉक्स देखने को मिल जाता है और इसी के अंदर देखने को मिल जाएगी स्मार्ट वॉच। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी Fireboltt Invincible. तो यहाँ पे Fireboltt Invincible smart watch देखने को मिल जाएगी। उसी के साथ में दो सेक्शंस देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहले अगर बात करें इस सेक्शन की, तो इसके अंदर आपको देखने को मिल जाएगा इसका चार्जर। तो यहाँ पे मैग्नेटिक फोर पिन चार्जर का सपोर्ट देखने को मिल जाता है और क्योंकि ये फोर पिन चार्जर है तो इसको पीसी या फिर लैपटॉप से भी कनेक्ट कर सकते हैं। और अगर बात करें इस वाले सेक्शन की, तो यहाँ पे सबसे पहले आपको कुछ कार्ड्स देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको वारंटी कार्ड देखने को मिल जाएगा। उसी के साथ यहाँ पे आपको बोल्ट प्ले सब्सक्रिप्शन, इंस्टाग्राम पे फॉलो करने के लिए, उसी के साथ गाना सब्सक्रिप्शन, जी फाइव सब्सक्रिप्शन, तो ये सारे कार्ड्स देखने को मिल जाएंगे। और अगर बात करें यूजर मैनुअल की, तो यहाँ पे आपको बड़ी सी बुक की तरह यूजर मैनुअल देखने को मिल जाएगी, जिसको पढ़ के आप समझ सकते हो। तो सबसे पहले अगर बात करें इस स्मार्ट वॉच के बिल्ड क्वालिटी और डिजाइन की, तो यहाँ पे आपको थोड़ा बड़ा डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। तो जो लोगों की रिस्ट थोड़ी मोटी हो उनके लिए ज़्यादा सही रहेगा और थिन रिस्ट वालों के लिए थोड़ा सही नहीं रहेगा। और अगर बात करें इसके डिस्प्ले साइज़ की, तो यहाँ पे मेरे पास Fireboltt इनक्रेडिबल भी पड़ी है। तो इनक्रेडिबल से आप कंपेयर करके देख सकते हो कि बड़ा डिस्प्ले आपको देखने को मिलता है इस स्मार्ट वॉच के अंदर। उसी के साथ अगर बात की जाए साइड्स की, तो साइड्स में मेटल बिल्ड देखने को मिलता है और पीछे की साइड में अच्छी क्वालिटी का पॉलीकार्बोनेट बैक देखने को मिल जाता है और कुछ सेंसर्स भी देखने को मिल जाता है और चार्जिंग के लिए फोर पिन भी देखने को मिल जाएगी। इस साइड की बात करें तो यहाँ पे आपको दो बटन्स देखने को मिल जाएंगे, दोनों ही वर्किंग है। और यहाँ पे अगर बात की जाए स्ट्रैप्स क्वालिटी की, तो स्ट्रैप्स अच्छी क्वालिटी के देखने को मिल जाएंगे और यहाँ पे आपको रिमूवेबल स्ट्रैप्स का भी फीचर देखने को मिल जाएगा, यानी कि कोई भी स्ट्रैप्स मार्केट से परचेज करके लगा सकते हो। और अगर बात करें वेट की, तो इस स्मार्ट वॉच का वेट होने वाला है 51 ग्राम। तो 51 ग्राम के हिसाब से थोड़ी सी हैवियर साइड पे आती है ये स्मार्ट वॉच, क्योंकि इसके अंदर डिस्प्ले वगैरह बड़ा है और फीचर्स भी ज़्यादा है, तो थोड़ा सा हैवी वेट होने वाला है। तो चलिए इस वॉच को ऑन करके देखते हैं। उसी के साथ फ़ोन से कनेक्ट करने के लिए आपको अपने फ़ोन के अंदर एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा, जिसका नाम है Fireboltt Invincible. तो इसी वॉच के नेम पे इसका एप्लीकेशन भी है, तो इसे ओपन करके वॉच से कनेक्ट कर देता हूँ।
तो यहाँ मैंने एप्लीकेशन के अंदर लॉगिन कर लिया है तो Fireboltt Invincible को कनेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पे सर्चिंग लिखा आ चुका है तो मैं ब्लूटूथ एक बार ऑन कर देता हूँ। तो यहाँ पे फ़ोन मोड पे क्लिक करके ब्लूटूथ ऑन कर दिया है मैंने। तो यहाँ पे ब्लूटूथ को ऑन करते ही B S W zero two zero लिख के आ चुका है तो इसे कनेक्ट कर देते हैं। तो यहाँ पे वॉच जो है सक्सेसफुली कनेक्ट हो चुकी है और इसे पेयर कर देता है। वॉच को पूरी तरीके से कनेक्ट करने के लिए एक बार इसे आपको ब्लूटूथ से भी कनेक्ट करना पड़ेगा ताकि इसके अंदर मीडिया वगैरह प्ले कर पाओ फ़ोन का ही। तो यहाँ पे बी एस डब्ल्यू ऑडियो जो है ये कनेक्ट हो चुका है और इसके अंदर ये तीनों फीचर्स ऑन कर देना ताकि कोई प्रॉब्लम ना हो। सबसे पहले अगर बात करें इस स्मार्ट वॉच के डिस्प्ले की तो इसके अंदर आपको 454 बाय 454 पिक्सल्स रिजोल्यूशंस के साथ 1.39 इंचेस का एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। तो इसके अंदर आपको डिस्प्ले की क्वालिटी बहुत ही गजब की मिलने वाली है और उसी के साथ अगर बात की जाए डिस्प्ले की ब्राइटनेस की तो अच्छी खासी ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैंने इसे Fireboltt इनक्रेडिबल के साथ कंपेयर किया है और ओवरऑल बहुत अच्छी खासी ब्राइटनेस है। तो डायरेक्ट सनलाइट में यूज़ करते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं होती है और उसी के साथ आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का भी सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। अगर बात की जाए वॉच फेसेस की तो इस स्मार्ट वॉच के अंदर आपको 100 इनबिल्ट वॉच फेसेस देखने को मिल जाएँगे। उसी के साथ अगर बात की जाए एप्लीकेशन की तो एप्लीकेशन के अंदर 39 एक्स्ट्रा वॉच फेसेस देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे माई पे जाके आप जो वॉच फेस है उसको सिलेक्ट कर सकते हो। यहाँ से प्रैक्टिकली वॉच फेस को चेंज करना बहुत मुश्किल है क्योंकि 100 वॉच फेसेस को एक साथ चेंज नहीं कर सकते हैं। यहाँ से आप आराम से देख सकते हो और जो भी वॉच फेस पसंद आ रहा हो सिर्फ़ सेट वॉच पे क्लिक करना पड़ेगा और ये इस तरीके से सेट हो जाएगा। तो यहाँ से आप इस तरीके से एप्लीकेशन से वॉच फेसेस को मैनेज भी कर सकते हो। इस स्मार्ट वॉच के अंदर आपको स्मूथ यूआई देखने को मिल जाएगा। अगर नीचे की तरफ़ स्वाइप करोगे तो बेसिक से ऑप्शंस देखने को मिल जाएँगे। उसी के साथ राइट की तरफ़ स्वाइप करने पे कुछ कंपोनेंट्स देखने को मिल जाएँगे। तो राइट और लेफ़्ट की तरफ़ स्वाइप करेंगे तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से कंपोनेंट्स देखने को मिल जाएँगे और यहाँ पे कॉलिंग फीचर्स देखने को मिल जाएँगे। उसी के साथ ऊपर की तरफ़ स्वाइप करेंगे तो एप्लीकेशंस देखने को मिल जाएँगे। उसी के साथ इसके अंदर थ्री मेन्यू स्टाइल का ऑप्शन है। तो यहाँ पे नॉर्मल सेल्यूलर के अंदर आपको कुछ इस टाइप से एप्लीकेशंस वगैरह देखने को मिल जाएँगे। और अगर बात करें स्मूथनेस की तो अच्छी खासी स्मूथनेस देखने को मिल जाएगी। बिल्कुल भी लैग्स वगैरह देखने को नहीं मिलेंगे। उसी के साथ लिस्ट स्टाइल और ग्रिड स्टाइल भी देखने को मिल जाएगा। और अगर बात करें बैटरी बैकअप की तो इस स्मार्ट वॉच के अंदर अगर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले को ऑफ़ रखोगे तो सात से आठ दिन का बैटरी बैकअप देखने को मिल जाएगा। और अगर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले को ऑन रखोगे तो टू से थ्री डेज़ का ही बैटरी बैकअप देखने को मिलेगा। और अगर बात की जाए चार्जिंग टाइम की तो वन आवर और थर्टी मिनट लेती है ये स्मार्ट वॉच ज़ीरो से हंड्रेड तक फुल चार्ज होने के लिए। तो चलिए अब एक एक करके एप्लीकेशंस को टेस्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे स्टेप्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जिसके अंदर आपको आपके सारा डिटेल्स शो हो जाएगी ग्राफ्स के अंदर। उसी के साथ यहाँ पे आपको स्लीप मॉनिटर का भी सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। और अगर बात की जाए इसकी एक्यूरेसी की तो बहुत ही एक्यूरेट रीडिंग्स आती है।
और उसके बाद ऑप्शन देखने को मिल जाएगा हार्ट रेट सेंसर का तो चलिए इसे टेस्ट करते हैं और इसे मैं कंपेयर करके बताने वाला हूँ ऑक्सीमीटर से। तो यहाँ ऑक्सीमीटर के अंदर 81 शो कर रहा है और वॉच के अंदर भी 83 82 हो गया। और यहाँ पे आप देख सकते हो ऑक्सीमीटर के अंदर भी 82 है और वॉच के अंदर भी 83 चल रहा है। तो यहाँ पे अगर बात की जाए हार्ट रेट सेंसर की तो हार्ट रेट सेंसर की एक्यूरेसी बहुत अच्छी खासी देखने को मिल जाती है और इसके रिजल्ट्स ऑक्सीमीटर से 100 परसेंट मैच करता है। और अगर बात की जाए SpO2 sensor की तो ऑक्सीमीटर के अंदर 98 शो कर रहा है और वॉच के अंदर 99 शो कर रहा है तो इसके भी बहुत क्लोज रिजल्ट्स आते हैं। और उसके बाद ऑप्शन देखने को मिल जाएगा बीपी मॉनिटर का तो चलिए इसे भी टेस्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे बीपी मॉनिटर के अंदर 101 और 59 आया है और अगर बात करें स्मार्ट वॉच की तो यहाँ पे 117 और 79 आया है। तो रिजल्ट्स काफ़ी ऊपर नीचे आए हैं और मेरे को ऐसा लगता है कि इस स्मार्ट वॉच का बीपी मॉनिटर वर्क नहीं करता है। और उसके बाद ऑप्शन देखने को मिल जाएगा म्यूज़िक का। तो अगर आप चाहो तो फ़ोन के म्यूज़िक को भी कंट्रोल कर सकते हो और वॉच की जो इनबिल्ट स्टोरेज है उसके अंदर भी म्यूज़िक को ऐड करके सुन सकते हो।
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. Ever trust, yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways. Till
तो इस तरीके से आप अपने फ़ोन के म्यूज़िक को कंट्रोल कर सकते हो और अगर आप चाहो तो इसके इनबिल्ट स्टोरेज के अंदर भी आप म्यूज़िक को ऐड कर सकते हो। तो चलिए अब आपको बता देता हूँ कि इस स्मार्ट वॉच के अंदर सॉन्ग्स वगैरह कैसे ऐड कर सकते हैं। तो सॉन्ग्स वगैरह ऐड करने के लिए सबसे पहले आपको ज़रूरत पड़ेगी लैपटॉप या फिर पीसी की। उसके बाद इस स्मार्ट वॉच के अंदर एक छोटी सी सेटिंग्स करनी पड़ेगी। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको जाना होगा सेटिंग्स में, उसके बाद एक सेटिंग्स के अंदर एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा जिसका नाम है यूएसबी बोर्ड और यहाँ पे जाके मास स्टोरेज पे क्लिक कर देना। तो मास स्टोरेज पे क्लिक करने के बाद इसको पूरा बैक करके इस स्मार्ट वॉच का जो चार्जर आया है उससे आपको कनेक्ट करना होगा लैपटॉप से। तो लैपटॉप से मैंने कनेक्ट कर रखा है तो वॉच को इस तरीके से कनेक्ट कर लेता हूँ। तो वॉच को कनेक्ट करते ही यहाँ पे मास स्टोरेज लिखा आ चुका है और ये जो फोल्डर है ये दिखने को मिल जाएगा स्मार्ट वॉच का। तो वॉच को अच्छे से रख दिया और उसके बाद यहाँ पे आपको सेवन जीबी की स्टोरेज देखने को मिल जाएगी जिसके अंदर आप म्यूज़िक वगैरह आराम से रख सकते हो। तो यहाँ पे सबसे पहले ऑप्शन देखने को मिल जाएगा म्यूज़िक का और म्यूज़िक के अंदर फाइव म्यूज़िक ऑलरेडी एडेड है। यहाँ पे ये पॉपअप मैं बंद कर देता हूँ। तो यहाँ पे म्यूज़िक के अंदर फाइव म्यूज़िक ऑलरेडी एडेड है तो ये जो फाइव म्यूज़िक है पहले से आते हैं तो ये मुझे नहीं चाहिए तो मैं इनको डिलीट कर देता हूँ। तो ये सारे म्यूज़िक को मैं डिलीट कर चुका हूँ। उसके बाद एक म्यूज़िक था जो मैंने डाउनलोड कर रखा था तो इसे मैं ऐड करके बताता हूँ इसके अंदर।
तो यहाँ पे ये वाला जो म्यूज़िक है इसको मैं कॉपी और पेस्ट कर दूंगा इस स्मार्ट वॉच के फोल्डर के अंदर। तो इसे मैंने कॉपी कर दिया है और उसके बाद इस स्मार्ट वॉच के फोल्डर के अंदर इजीली ये जो फोल्डर है ये पेस्ट हो जाएगा और यहाँ पे ये जो म्यूज़िक है आ गया है इस स्मार्ट वॉच के अंदर। तो आप देख सकते हो ये वाला जो म्यूज़िक है आ चुका है इस स्मार्ट वॉच के अंदर। तो प्ले करके बताता हूँ। तो ये वाला जो म्यूजिक है सक्सेसफुली ऐड हो चुका है इस स्मार्ट वॉच के अंदर और इस तरीके से आप कोई भी म्यूजिक ऐड कर सकते हो इसके फोल्डर के अंदर कॉपी पेस्ट करके। तो बहुत ज़्यादा इजी प्रोसेस था इसके अंदर म्यूजिक ऐड करने का और उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा। तो चलिए अब थर्ड ऑप्शन को टेस्ट करते हैं टी डब्ल्यू एस मोड वाले को। उसके बाद इस स्मार्ट वॉच के अंदर आपको टी डब्ल्यू एस मोड देखने को मिल जाएगा, जिसके अंदर आप इस स्मार्ट वॉच को अपने ईयरबड से कनेक्ट कर सकते हो और वॉच के अंदर जो लोकल म्यूजिक पड़ा है उसको अपने ईयरबड्स के थ्रू सुन सकते हो। तो यहाँ पे मैं ये जो ईयरबड्स है इनको कनेक्ट करके बताता हूँ। तो यहाँ पे ये आ चुका है, तो इसे मैं कनेक्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पे कनेक्ट सक्सेस लिखा आ चुका है और ये जो मेरे एयरपॉड्स प्रो है ये आराम से कनेक्ट हो चुके हैं इस स्मार्ट वॉच से। और ये बहुत अच्छा फीचर है क्योंकि इस फीचर को यूज़ करके आप अपने वॉच से सॉन्ग्स वगैरह सुन सकते हो इन एयरपॉड्स के थ्रू। तो यहाँ पे अभी मैं वॉच के अंदर सॉन्ग प्ले करूंगा और आवाज़ जो होगी वो ईयरबड्स से आएगी। तो चलिए टेस्ट कर लेते हैं। तो इस तरीके से आप वॉच को और ईयरबड्स को कनेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे मैंने एयरपॉड्स प्रो को कनेक्ट किया था। इसी तरीके से अगर आपके पास कोई भी ईयरबड्स हो तो आप आराम से कनेक्ट कर सकते हो और ये फीचर बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। अगर आपको फ़ोन को, ईयरबड्स को और वॉच को तीनों को साथ में यूज़ करना हो तो उसके लिए ये फीचर बेस्ट है। और उसके बाद बहुत सारे स्पोर्ट्स मोड देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि यहाँ पे रनिंग, हाइकिंग, राइडिंग, बेसिक से स्पोर्ट्स मोड देखने को मिल जाएंगे। और अगर बात करें इस वाले सेक्शन की तो यहाँ पे आपको फिटनेस से रिलेटेड 44 स्पोर्ट्स मोड और देखने को मिल जाएंगे। उसी तरीके से कैजुअल से रिलेटेड 46 और इसी तरीके से बॉल्स, वाटर, चेस, तो ये सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाएंगे। और स्पोर्ट्स मोड इसके अंदर आपको बहुत सारे देखने को मिल जाएंगे और ऑलमोस्ट सारे ही स्पोर्ट्स को कवर कर लिया है इस स्मार्ट वॉच के अंदर, तो स्पोर्ट्स मोड को लेके कोई कमी नहीं मिलेगी। और रही बात इसके पेडोमीटर की एक्यूरेसी की, तो मैंने इसे टेस्ट किया था। तो सबसे पहले मैंने 100 स्टेप्स चले थे और इसके अंदर 108 शो हुआ था और उसके बाद मैंने 200 स्टेप्स चले तो 202 शो हुआ। तो अगर बात की जाए पेडोमीटर की एक्यूरेसी की तो बहुत अच्छी खासी एक्यूरेसी देखने को मिल जाती है और बहुत ही ज़्यादा एक्यूरेट रीडिंग शो करता है इस स्मार्ट वॉच का पेडोमीटर। उसके बाद रिसेंट्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जिसके अंदर आप रिसेंटली जिसको भी कॉल करोगे उसके नंबर यहाँ पे आ जाएंगे। और उसके बाद ब्रीथ का ऑप्शन है, तो इसके ऊपर क्लिक करके ये जो स्मार्ट वॉच है आपको गाइड करेगी इनहेल और एक्सहेल करने के लिए और ये फीचर भी काफ़ी हद तक यूजफुल हो सकता है।
उसी के साथ इसके अंदर आपको वेदर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जिसके अंदर आपको सेवन डेज़ का वेदर शो हो जाएगा और उसके बाद ऑप्शन देखने को मिल जाएगा डायल पैड का। तो यहाँ से आप किसी को भी कॉल्स वगैरह आराम से कर सकते हो और क्योंकि टच रिस्पॉन्स अच्छा है तो कॉल्स वगैरह करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और उसके बाद ऑप्शन देखने को मिल जाएगा कॉन्टैक्ट्स का और आपके फ़ोन के सारे ही कॉन्टैक्ट सिंक हो जाएँगे इस स्मार्ट वॉच के अंदर। तो ये बहुत अच्छा फीचर लगता है कि आपके फ़ोन के सारे ही कॉन्टैक्ट सिंक हो जाता है। उसके बाद ऑप्शन है मैसेजेस का, तो फ़ोन के मैसेजेस यहाँ पे आ जाएँगे। और उसके बाद ऑप्शन है फ्लैश लाइट का, तो जब एकदम अंधेरा हो तो फ्लैश लाइट के ऑप्शन को भी यूज़ कर सकते हो। उसी के साथ कैलकुलेटर का भी फीचर देखने को मिल जाता है इस स्मार्ट वॉच के अंदर। अलार्म क्लॉक सेट कर सकते हो। यहाँ पे आपको एआई वॉइस का भी सपोर्ट देखने को मिल जाएगा और इसके ऊपर क्लिक करोगे तो एंड्रॉयड है तो गूगल ऑन हो जाएगा और आईफोन है तो सीरी फीचर ऑन हो जाएगा। तो टेस्ट करते हैं इसको। तो इस तरीके से गूगल ऑन हो जाता है और यहाँ पे आप कुछ भी वॉइस सर्च कर सकते हो। उसके बाद ऑप्शन देखने को मिल जाएगा स्टॉप वॉच का और उसके बाद टाइमर रिकॉर्डर का भी ऑप्शन है इस स्मार्ट वॉच के अंदर। और यहाँ पे अगर आपको रिकॉर्डर को यूज़ करना है तो डिस्कनेक्ट करना पड़ेगा ब्लूटूथ से, तो मैं कर देता हूँ। Subscribe to technical PR channel and like this video. देखते हैं किस तरीके से रिकॉर्ड हुआ है, तो यहाँ पे सुन लेते हैं।
Subscribe to Technical PR channel and like this video.
तो अगर अच्छा लगा हो क्वालिटी तो मैंने जो कहा है वो कर लो। <laughs> और उसके बाद ऑप्शन देखने को मिल जाएगा रिमोट कैप्चर का, तो इसे टेस्ट कर लेते हैं किस तरीके से वर्क करता है। परमिशन मांग रहा है तो अलाउ कर देता हूँ। तो यहाँ पे ये जो है फ़ोन का कैमरा ऑन हो चुका है और इसके ऊपर क्लिक करके मैं इमेजेस इस तरीके से क्लिक कर सकता हूँ। तो ये जो फीचर है ये भी 100% वर्किंग है। और लास्ट में ऑप्शन देखने को मिल जाता है सेटिंग्स का। तो सेटिंग्स के अंदर सबसे पहला ऑप्शन देखने को मिल जाता है डिस्प्ले का, जिसके अंदर बहुत सारे ऑप्शंस है। तो पहला ऑप्शन है क्लॉक स्टाइल का, तो यहाँ से जाके आप वॉच फेस चेंज कर सकते हो। क्योंकि इसके अंदर 100 प्लस वॉच फेसेस है तो मुझे नहीं लगता यहाँ से प्रैक्टिकली पॉसिबल है वॉच फेस चेंज करना, इसलिए आपको जब भी करना होगा एप्लीकेशन से ही करो, तो से वॉच फेसेस इजीली चेंज कर पाओगे और कोई दिक्कत नहीं होगी। उसके बाद ऑप्शन देखने को मिल जाता है आइडल क्लॉक का, और ये चीज मुझे बहुत अच्छी लगती है कि ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के लिए भी आपको अलग अलग क्लॉक स्टाइल देखने को मिल गई है। तो ये जो फीचर है बहुत कम वॉचेस में ही मिलता है और इसके अंदर आपको इस टाइप से बहुत सारे डिजिटल डायल्स देखने को मिल जाएंगे। टोटल इसके अंदर 12 वॉच फेसेस देखने को मिल जाएंगे जो कि आप इसके अंदर लगा सकते हो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के लिए, जिसमें से मेरा फेवरेट तो ये वाला है, तो ये वाला मैंने लगा रखा है। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा स्क्रीन ऑफ का, तो वो अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। और ऑलवेज ऑन डिस्प्ले जो है उसको भी सेट कर सकते हो कि ऑलवेज ऑन रखना है या फिर 20 मिनट, 10 मिनट या 15 मिनट, ये सारे ऑप्शन भी देखने को मिल जाएंगे। बाकी मैं तो ये रिकमेंड करूंगा कि इसे ऑफ रखोगे तो ज्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि इसके अंदर रेस टू वेक गेस्चर का फीचर है जिससे आप आराम से टाइम देख सकते हो, और अगर इसको ऑफ रखोगे तो बैटरी बैकअप बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। तो मैं तो यही सजेस्ट करूंगा, बाकी आपकी मर्जी है।
उसके बाद ऑप्शन देखने को मिल जाता है सेट टाइम का और यहाँ से आप डायरेक्टली वॉच के अंदर टाइम सेट कर सकते हो। ये भी अच्छा फीचर है क्योंकि आपको बार बार फ़ोन से चेंज नहीं करना पड़ेगा, डायरेक्ट वॉच का टाइम वॉच से ही चेंज कर सकते हो। उसके बाद ऑप्शन देखने को मिल जाएगा वाइब्रेशन सेटिंग्स का और उसके बाद ऑप्शन है ब्राइटनेस का। तो ये पहली ऐसी स्मार्ट वॉच है जिसके अंदर ब्राइटनेस में थोड़ी कम करके वीडियो बना रहा हूँ। बाकी मैं मैक्सिमम वॉचेस के अंदर ब्राइटनेस फुल ही रखता हूँ, पर इसकी ब्राइटनेस इतनी ज़्यादा तेज़ है कि कैमरा अच्छे से फोकस ही नहीं कर पा रहा था, तो मुझे ब्राइटनेस थोड़ी कम रखनी पड़ी थी। बाकी फुल ब्राइटनेस पे बहुत ज़्यादा ब्राइट डिस्प्ले हो जाता है इसका और ये सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है इस स्मार्ट वॉच का। उसके बाद ऑप्शन है व्यू मोड का और यहाँ पे आपको अलग अलग टाइप के मेन्यू स्टाइल देखने को मिल जाएंगे। सेट लैंग्वेज के ऑप्शन से लैंग्वेज सेट कर सकते हो। उसी के साथ डू नॉट डिस्टर्ब का मोड है, पावर सेविंग का मोड है, यूएसबी मोड है जो कि मैं आपको बता चुका हूँ। और उसके बाद अबाउट सेक्शन है और उसके बाद ऑप्शन देखने को मिल जाएगा शटडाउन, रिबूट और रीसेट का। तो ये सारे एप्लीकेशन आपको देखने को मिल जाते हैं इस स्मार्ट वॉच के अंदर और ओवरऑल ये कंप्लीट पैकेज होने वाला है ओवरलोडेड फीचर्स का, ओवरलोडेड फिटनेस फीचर्स का, ओवरलोडेड डिस्प्ले का, ओवरलोडेड लुक्स का, डिज़ाइन का, बिल्ड क्वालिटी का, बैटरी बैकअप का, सारी ही चीज़ें गजब की देखने को मिल जाती है। That's why this is the most premium smart watch in this price segment. तो अगर आपको ये स्मार्ट वॉच पसंद आ रही हो तो परचेज कर सकते हो, मैंने आपको बाइंग लिंक दे रखी है डिस्क्रिप्शन में। बाकी मेरे को तो ये स्मार्ट वॉच बहुत पसंद आई, इसके सारे प्रोज और कॉन्स कवर करने की कोशिश कर ली है। फिर भी अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं सभी का रिप्लाई करने वाला हूँ। तो उम्मीद है आज का वीडियो पसंद आया होगा, अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करना। मिलता हूँ किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।